सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज के इस video में हम हृदय रोग, हार्ट डिजीज़ के ट्रीटमेंट में प्रयोग लाई जाने वाली एक न्यूअर medicine के बारे में जानेंगे। उस medicine का नाम है ticagrelor tablet. इसमें ticagrelor दवा का मूल नाम है, इसलिए हो सकता है आप में से काफ़ी दोस्त इससे परिचित नहीं हो, लेकिन इस video को देखने के बाद इस दवा के बारे में भली भांति आप परिचित हो पाएंगे, क्योंकि इस video में हम जानेंगे इस टेबलेट में जो ticagrelor है यह क्या है, किस तरह से ये कार्य करता है, इसकी मैकेनिज्म एक्शन क्या है, बिल्कुल सामान्य भाषा में क्या क्या स्ट्रेंथ में यह टेबलेट बनाई जाती है, क्या क्या नाम से हमें मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है, इसके यूजेस को पूरे विस्तार से, साइड इफेक्ट क्या होते हैं, इसकी डोजेस क्या होती है, डोज के सेक्शन में जानेंगे। यदि कोई व्यक्ति ये टेबलेट नहीं ले पा रहा हो तो क्या करना चाहिए, और video के लास्ट में हम जानेंगे इस दवा को किस किस दवा के साथ नहीं दिया जाना चाहिए, किसके साथ इंटरेक्ट करती है। तो ये सभी बातें जानने के लिए इस video को पूरा देखें, जिससे संपूर्ण जानकारी आपको इस टेबलेट के बारे में मिल सके। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार हैं, video पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ video को लाइक और शेयर करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित आदिच, आप देख रहे हैं अपने YouTube channel learn about medicine. चलिए आज पे कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। ticagrelor एक antiplatelet एजेंट है जो कि साइक्लोपेंटाइल ट्राइएजोल पायरिमिडिन क्लास की दवा है और इसे कार्डियोवास्कुलर ड्रग ग्रुप में रखा गया है। अगर इस टेबलेट के मैकेनिज्म एक्शन की बात करें, कार्य करने की प्रणाली को बिल्कुल सामान्य भाषा में जानें, जैसा कि यह टेबलेट एक एंटीप्लेटलेट दवा है जो कि प्लेटलेट को आपस में जुड़ने से रोकती है। यह प्लेटलेट में एडीपी रिसेप्टर को ब्लॉक करती है, जिससे कि प्लेटलेट आपस में नहीं जुड़ती और व्यक्ति की नसों में ब्लड का क्लोट, खून का थक्का नहीं जमता। जब व्यक्ति की नसों में खून का थक्का नहीं जमेगा तो ब्लड का फ्लो आसानी से होगा, हार्ट में प्रेशर भी नहीं पड़ेगा और हार्ट अटैक और हार्ट स्ट्रोक को प्रिवेंट किया जा सकता है। इस तरह से ये टेबलेट काम करती है। पूरी बिल्कुल सामान्य भाषा मैंने आपको बताया है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अगर इस टेबलेट की स्ट्रेंथ की बात करें तो यह टेबलेट दो अलग अलग स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, जिसमें 60 मिलीग्राम तथा 90 मिलीग्राम की टेबलेट है और यह फिल्म कोटेड टेबलेट की फॉर्म में आती है। और जैसा आप सभी को पता है, ticagrelor दवा का जेनरिक नाम है, दवा का मूल नाम है, इसको हम शुरुआत में जाना ही था। जब भी हम इसको मेडिकल स्टोर पर खरीदने जाते हैं तो ये अपने मूल नाम से तो मिल ही जाती है, इसके अलावा कुछ पॉपुलर brand name से मिलती है, उसे हम जान लेते हैं। इसके पॉपुलर brand name क्या है। सबसे जो पॉपुलर brand name है वह है Brilinta tablet. इसके अलावा axcer tablet, brigrel tablet, Ticaplat tablet तथा ticaget tablet, ये इसकी कुछ पॉपुलर ब्रांड है। और इसके अलावा कई सारे ब्रांड्स अवेलेबल है, फ्रीली में आपको मिल जाएगी। जो भी आपको मिले उसे आप खरीद सकते हैं, क्योंकि सबका जो कॉम्बिनेशन रहता है वो ticagrelor ही रहता है। यहाँ पे अगर इसके प्राइस की बात करें कितने रुपए मिल जाती है, जैसा कि ये दो अलग अलग स्ट्रेंथ में अवेलेबल है तो प्रत्येक स्ट्रेंथ की एवरेज प्राइस को जान लेते हैं। जो इसकी एवरेज प्राइस होती है 90 मिलीग्राम की टेबलेट की, तो ये 14 टेबलेट की स्ट्रिप पैकिंग आती है और चार सौ बीस रुपये में 14 टेबलेट आपको मिल जाती है। और यदि 60 मिलीग्राम की बात करें तो यह आपको 14 टेबलेट की स्ट्रिप पैकिंग ही मिलेगी, लेकिन तीन रुपये में आपको मिल जाएगी। और यह टेबलेट की जो प्राइस है ब्रांड टू ब्रांड वेरी हो सकती है, यहाँ मैंने एवरेज प्राइस बताई है। और यदि आप ticaget tablet खरीदते हैं जो कि प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र पर अवेलेबल है, ये आपको काफ़ी सस्ती मिल जाती है। तो जो भी आपको आसानी से सस्ती मिले तो आप खरीद सकते हैं। अब video में आगे इस ticagrelor tablet के यूजेस को जानते हैं, किस बीमारी में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो जैसा कि antiplatelet दवा है, प्लेटलेट को इकट्ठा होने से रोकती है और खून का थक्का नहीं बनने देती। इस कारण से इसका प्रयोग हार्ट अटैक, स्ट्रोक तथा हार्ट फेल्यूर के प्रिवेंशन में लिया जाता है। जैसे यदि कोई व्यक्ति है जिसको कोरोनरी आर्टरी में हार्ट की नसों में ब्लॉकेज आ गया हो, जिस कारण से ब्लड फ्लो आसानी से नहीं हो रहा हो या किसी अन्य कारण से भी ब्लड फ्लो आसानी से नहीं हो रहा हो, किसी व्यक्ति को पास्ट में हार्ट अटैक आया हो, या कोई व्यक्ति है जिसको एंजाइना की समस्या हुई हो, जिसमें व्यक्ति को अचानक से चेस्ट में पेन होने लग जाता है, बाएं हाथ में दर्द होने लगता है और श्वास लेने में दिक्कत होने लगती है, और यह समस्या होती है हार्ट में प्रॉपर रूप से ऑक्सीजन तथा ब्लड की सप्लाई नहीं होने के कारण। तो इन तीनों ही स्थिति के जो मरीज हैं उनमें ये ticagrelor tablet डॉक्टर द्वारा एडवाइस की जाती है। इनके अलावा यदि कोई पेशेंट है जिसको हार्ट में ब्लॉकेज था और उस ब्लॉकेज को हटाकर या तो स्टेंट लगा दिया गया है या उसको बाईपास सर्जरी कर दी गई है, तो उस सर्जरी के बाद में हार्ट अटैक के प्रिवेंशन के लिए इस टेबलेट को रेगुलर दिया जाता है। या किसी व्यक्ति को रिसेंटली हार्ट अटैक आया है तो वापस उसको हार्ट अटैक नहीं आए तो उसके प्रिवेंशन में भी इसका प्रयोग लिया जाता है। और इस यूजेज के अलावा भी हो सकता है डॉक्टर अपने अनुभव के आधार पर किसी भी अन्य प्रकार के ब्लॉकेज और ब्लड फ्लो कम होने की स्थिति में यह टेबलेट मरीज को एडवाइस करें। अब अगर इस टेबलेट के साइड इफेक्ट के बारे में जानें, यदि किसी व्यक्ति को इसके अनडिजायरेबल इफेक्ट मिलते हैं तो वो क्या-क्या हो सकते हैं। तो जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को डिजीनेस रहेगा, चक्कर आएगी, घबराहट हो सकती है, श्वास लेने में उसे कुछ समस्या हो सकती है, साथ ही ब्लड में जो क्रिएटिनिन का लेवल है वह बढ़ सकता है, श्वास नली में से खून आ सकता है, पेट में गैस्ट्रिक इरिटेशन होकर खून आ सकता है, साथ ही पेशाब करते समय भी खून आ सकता है। इस तरह से इंटरनल ब्लीडिंग भी इसके साइड इफेक्ट में देखी गई है। यदि ये या इसके अलावा भी कोई दूसरे अनडिजायरेबल इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत ही अपने डॉक्टर से संपर्क करें, जैसे कि यह टेबलेट बंद करके कोई दूसरी टेबलेट आपको शुरू की जा सके। अब जान लेते हैं इस टेबलेट की क्या डोजेज होती है, कितनी मात्रा में दी जाती है। तो जैसा कि ये हार्ट डिजीज़ की medicine है तो पेशेंट की नीड के अकॉर्डिंग इस टेबलेट को दिया जाता है, लेकिन जो सामान्यतः दी जाती है उसे हम जान लेते हैं। जो 90 मिलीग्राम की टेबलेट ये उन व्यक्ति को दी जाती है जिन्हें हाल ही में स्टंट लगा हो, बाईपास सर्जरी हुई हो या हाल ही में कोई हार्ट अटैक आया हो, तो उन्हें 90 मिलीग्राम की टेबलेट डॉक्टर द्वारा दी जाती। और कोई पेशेंट है जिसको पिछले एक साल पहले या कुछ समय पहले हार्ट अटैक आया लेकिन अभी स्टेबल है, तो उन्हें 60 मिलीग्राम की टेबलेट दी जाएगी। इस टेबलेट को दिन में एक बार तथा दिन में दो बार भी दिया जा सकता है, जो मरीज की नीड के अकॉर्डिंग डॉक्टर द्वारा एडवाइस की जाती है। और इस टेबलेट को खाने के पहले तथा खाने के बाद भी ले सकते हैं। अगर यहाँ बात करें यदि कोई व्यक्ति जो इस टेबलेट को नहीं ले पा रहा हो तो उसको किस प्रकार से दी जाए, तो यदि कोई साबुत इस टेबलेट को नहीं ले पा रहा हो तो उसे इस टेबलेट को पीस कर पानी में मिलाकर दे सकते हैं। और यदि कोई पानी भी नहीं पी पा रहा हो, बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल स्टेज है, तो उसे जो ट्यूब लगी है नेसोगैस्ट्रिक ट्यूब, उसकी सहायता से ये टेबलेट दे सकते हैं। लेकिन जब नेसोगैस्ट्रिक ट्यूब की सहायता से देते हैं तो उस समय डॉक्टर सुपरविजन होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है।
और एक विशेष बात इस टेबलेट के लिए, जब भी यह टेबलेट मरीज को दी जाती है तो उस समय एस्पिरिन टेबलेट उसे ज़रूर से दी जाएगी। ये 75 मिलीग्राम से 150 मिलीग्राम की हो सकती है और यदि कोई मरीज एस्पिरिन से एलर्जिक है तो उसे वो नहीं दी जाएगी, कोई अन्य टेबलेट डॉक्टर उसकी जगह दे सकते हैं। अब video के लास्ट में जान लेते हैं इस टेबलेट के साथ कौन कौन सी टेबलेट नहीं देनी चाहिए, इंटरेक्ट कर सकती है, या यदि आपको चल रही है तो डॉक्टरों को आप जोर से बताएं जैसे इन दोनों की डोज एडजस्ट करके आपको दी जा सके। इसमें जो टेबलेट है वह है ketoconazole tablet, diltiazem tablet, digoxin tablet, simvastatin tablet, atorvastatin tablet, rifampin tablet, cyclosporine tablet, oral contraceptive यदि कोई महिला ले रही हो तो इन सभी टेबलेट के बारे में अपने डॉक्टर को जोर से सूचित करें जिससे कि इनकी डोज एडजस्ट करके दी जा सके और आपको डिजायर इफेक्ट मिले। तो दोस्तों ये कंप्लीट जानकारी थी ticagrelor tablet के बारे में, जिसे हम Brilinta tablet के नाम से जानते हैं। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आप तक पहुंची अगर video आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि video आपको पसंद आया तो video को जोर से लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए बटन को दबाकर जोर से सब्सक्राइब कर दो, जो पास में बेल आइकन है इसे जरूर दबाएं, जो आने वाले video के सभी नोटिफिकेशन हो सके, सभी video आप मुफ्त में देख सकें। आप तो अपने दोस्त मोहित आदिश के साथ देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.